हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Mirae Asset large cap fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो Mirae Asset large cap fund direct growth है, पिछले एक महीने, छः महीने, एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इसमें कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और सबसे बड़ी बात यहाँ पे मैं आपसे डिस्कस करूंगा, क्या Mirae Asset large cap fund direct growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्या ये सही रहेगा या फिर नहीं रहेगा। यदि आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट इसके अंदर किया है तो इसको होल्ड करेंगे या फिर सेल करके निकल जाएंगे, ये सारी जानकारी कंप्लीट इस वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेगा। तो बात करते हैं Mirae Asset large cap fund direct growth के अंदर पिछले एक महीने का जो रिटर्न है वो है जीरो पॉइंट तीन दो परसेंट का। छः महीने के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो छः महीने में पाँच पॉइंट पाँच छः परसेंट का रिटर्न है। एक साल के रिटर्न की बात करते हैं तो एक साल में सत्ताईस पॉइंट पाँच चार परसेंट का रिटर्न है। तीन साल में तेरह पॉइंट सात जीरो परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो पाँच साल में जो रिटर्न है वो चौदह पॉइंट छः सात परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करते हैं तो एनुअल रिटर्न है सोलह पॉइंट छः चार परसेंट का। अब हम लोग इसकी एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है एक सौ पाँच रुपया संतावन पैसा। रेटिंग की बात करें तो ये three star rating mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप पाँच सौ रुपये लगा सकते हैं और इसका जो फंड साइज है वो है सैंतीस हजार छह सौ छिहत्तर करोड़ का। अब बात करते हैं यदि आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा किए होते तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हजार, आपको मिलता पैंसठ हजार चार सौ चौरानवे रुपया। तीन साल की बात करें तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता एक लाख अस्सी हजार रुपया, आपको मिलता दो लाख अठारह हजार चार सौ इकसठ रुपया। पाँच साल की बात करें, पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख, आपको मिलता चार लाख उनचास हजार एक सौ पाँच रुपया। अब यदि आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर एक बार में एक लाख रुपया डाले होते तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ चालीस रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख छियालीस हजार नौ सौ अट्ठासी रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख अंठानवे हजार दो सौ छियासठ रुपया होता। होल्डिंग की अगर बात करते हैं तो इसके अंदर टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल 68 स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप 10 के ऊपर बात करते हैं तो टॉप 10 में पहला नाम आता है H D F C bank limited जो कि फाइनेंशियल क्षेत्र में है, I C I C I bank limited financial क्षेत्र पे है, रिलायंस इंडस्ट्रियल लिमिटेड एनर्जी के क्षेत्र पे है, इन्फोसिस लिमिटेड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र पे है, एक्सिस बैंक लिमिटेड फाइनेंशियल क्षेत्र में है, state bank of India financial क्षेत्र पे है, भारती एयरटेल लिमिटेड कम्युनिकेशन के क्षेत्र पे है, Larsen and Toubro limited construction के क्षेत्र पे है, Kotak Mahindra bank limited financial क्षेत्र पे है, आईटीसी लिमिटेड कंज्यूमर स्टेप्स के क्षेत्र में है। इसकी होल्डिंग एनालिसिस को समझते हैं तो इक्विटी पे है निन्यानवे पॉइंट सात परसेंट और कैश में है जीरो पॉइंट तीन परसेंट। अब इस इक्विटी को यदि सेक्टर वाइज देखते हैं तो फाइनेंशियल पे है पैंतीस पॉइंट एक, अदर्स पे उन्नीस पॉइंट छः, टेक्नोलॉजी पे 12.8, एनर्जी पे 9.8, कंस्ट्रक्शन पे 6.6, कंज्यूमर स्टेप्स पे है 5.7, सर्विस पे 5.2 और ऑटोमोबाइल पे है 5.1 परसेंट। इसकी एडवांस रेशियो की बात करते हैं तो इसका पी रेशियो 25.67 और इसका पीबी रेशियो है 3.66। मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट की बात करते हैं, यदि आप मिनिमम लमसम करते हैं तो पाँच हज़ार का करना होगा और मिनिमम एसआईपी अमाउंट इसमें पाँच सौ रुपया का सेट किया गया है। अब हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग की बात करते हैं और यहीं पे आपको समझ में आएगा कि क्या हमें mirae asset large cap fund direct growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो बात करते हैं Mirae Asset mid cap fund sorry large cap fund direct growth का एक साल का जो रिटर्न रहा है वो एक साल में 27.5 का रिटर्न है, तीन साल में 13.7 परसेंट, पाँच साल में 14.7 परसेंट और एनुअल 16.6 परसेंट है। वहीं पे यदि large cap mutual fund की कैटेगरी को देखें तो इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न रहता है एक साल में 40.3 रहता है, तीन साल में 16.3 रहता है और पांच साल में 15.3 रहता है। तो यहाँ से एक चीज क्लियर हो गया है कि जितने सारे लार्ज कैप फंड है वो जो है इस म्यूचुअल फंड से mirae asset large cap fund से ज्यादा रिटर्न दे रहा है। जैसे कि बात करें एक साल में जो कैटेगरी एवरेज रिटर्न रहता है 40, लेकिन ये म्यूचुअल फंड आपको निकाल करके दे रहा है 27.5। तीन साल के ऊपर बात करते हैं तो तीन साल में भी आपको यहाँ पे कम रिटर्न देखने को मिलेगा अपना कैटेगरी एवरेज से। हालांकि पांच साल में ये लगभग एक परसेंट के आसपास आपको ज्यादा रिटर्न निकाल करके दे रहा है। तो मेरा सजेशन यहीं पे रहेगा कि यदि आप mirae asset large cap fund direct growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं या फिर किसी लार्ज कैप म्यूचुअल फंड की तरफ इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो ये mutual fund mirae asset large cap mutual fund आपके लिए सही नहीं है, क्योंकि ये अपनी कैटेगरी के एवरेज रिटर्न से भी कम रिटर्न निकाल करके दे रहा है। यदि आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो फिर आप इस डाटा को देखने के बाद आप डिसीजन ले सकते हैं क्या हमें पैसा निकालना चाहिए या फिर इसके अंदर बने रहना चाहिए। यदि मैं यहाँ पे डायरेक्ट बता दूं तो हो सके मेरे असिस्ट का जो असिस्ट मैनेजमेंट कंपनी है वो हम पे कुछ कानूनी कार्रवाई किया जाए, क्योंकि हम जो है उनके बारे में कुछ गलत बोल रहे हैं। इसलिए आप इस डाटा को देख करके आप क्लियर कर लीजिए कि आपको इस म्यूचुअल फंड के साथ बने रहना है या फिर इसको छोड़ देना है। अब हम लोग इसके आसपास यदि सिमिलर फंड्स की बात करते हैं तो इसके आसपास सिमिलर फंड्स है Nippon India large cap fund direct growth, ICICI Prudential blue chip fund direct growth, Edelweiss large cap fund direct growth, Bandhan large cap fund direct growth, Canara Robeco blue chip equity fund direct growth. तो इसके आसपास इतने सारे इसके सिमिलर फंड्स है। अब इसकी एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो इसका एक्सपेंस रेशियो है जीरो पॉइंट पाँच चार। एग्जिट लोड की बात करते हैं, यदि आप एक साल के अंदर अपना पैसा निकालते हैं तो आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड यहाँ पे देना होगा। स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. अब बात करते हैं हम लोग इसकी fund house and investment objects को, तो mirae asset mutual fund total asset में इंडिया पे तेरह नंबर पे रैंक करता है।
ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था 30 नवंबर 2007 को। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है एक लाख पैंसठ हजार छह सौ अठहत्तर करोड़ का। अब बात करते हैं Mirae asset large cap fund direct growth. ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है मीरे असिस्ट म्यूचुअल फंड की तरफ से। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ है 30 नवंबर 2007 को। नलेश सुराना हर्षद बोरा, बोरावेक जो है अभी इसका करंट fund manager है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है एक लाख पैंसठ हजार छह सौ अठहत्तर करोड़ का और लेटेस्ट ने भी एक सौ पाँच रुपया संतावन पैसा है। बात करते हैं Mirae asset large cap fund direct growth. ये काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एस I P amount पाँच सौ रुपया का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम पाँच हजार का सेट किया है। यदि आप एक साल के अंदर अपना पैसा इससे निकालते हैं तो आपको एक परसेंट का यहाँ पे एग्जिट लोड देना होगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया Mirae asset large cap fund direct growth के बारे में। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।